Gider Ki Makari. किसी जंगल में एक बड़े डौल-डौल का हाथी रहा करता था। इस जंगल में एक तरफ गीदड़ों का एक गोल भी रहा करता था। जब हाथी अपनी सूंड को हिलाता, झूमता, चिल्ला चलता फिरता तो गीदड़ उसे दूर ही से देखकर ललचाते और दिल ही दिल में इसे खाने की ख्वाहिश करते, मगर इनका बस न चलता था कि इतने कद आवर हाथी का किस तरह शिकार करें और इसके गोश्त से लुत्फ़-अंदोज़ हों। एक रात आखिर तमाम गीदड़ जमा हुए और हाथी को मारने के तरीके सोचने लगे। एक बूढ़े गीदड़ ने हाँक लगाते लगाई, हम छोटे ज़रूर हैं, लेकिन हम अपने दिमाग का इस्तेमाल करके इस हाथी को काबू कर सकते हैं। तुम मुर्दा हाथी का गोश्त खाने की सोच रहे हो, मैं तुम्हें ज़िंदा हाथी का गोश्त खिलाऊँगा। मैंने एक तरकीब सोची है। सारे गीदड़ खुश हो गए और इस को अपना सरबराह बना लिया। रात का वक्त था। हाथी जंगल में टहल रहा था। बूढ़ा गीदड़ इसके करीब आया और बड़े अदब से सलाम करके बोला, मोहतरम, आप जंगल के सबसे ताकतवर जानवर हैं। मैं अपने तमाम साथियों की तरफ से आपके लिए एक ख़ास पैगाम लेकर हाज़िर हुआ हूँ कि हम सब गीदड़ों ने फ़ैसला किया है कि आपको अपना बादशाह बना लें और आपकी हुकूमत में अमन और सुकून की ज़िंदगी बसर करें। हाथी ने गीदड़ की बात सुनी और खुश होकर बोला, हाँ हाँ, मुझे तुम्हारी पेशकश मंज़ूर है। गीदड़ ने कहा, मेरे साथी जंगल के इस तरफ आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो आपका शानदार इस्तकबाल करना चाहते हैं। हमने आपके लिए दावत का एहतमाम भी कर रखा है, जहाँ आपकी तवाज़ो लज़ीज़ खानों से की जाएगी। आप मेरे साथ वहाँ चलिए। गर्ज़ हाथी गीदड़ के साथ चल पड़ा। गीदड़ इसे एक ऐसी जगह ले गया जहाँ दलदल था। गीदड़ हल्का-फुल्का जानवर था, इसलिए छलांगें लगाता हुआ दलदल पर चलने लगा। हाथी बादशाह के नशे में दलदल में उतरा और धँसने लगा। आखिर घुटनों तक वो दलदल में धँस गया। हाथी जितना ज़ोर लगाता, उतना ही दलदल में धँसता जाता। अब अब ना आगे चलने का कोई हल था, ना पीछे हटने की ताकत। हाथी गीदड़ से चिंघाड़ कर बोला, मैं यहाँ फँस गया हूँ। मेरा हुक्म है कि मुझे इस दलदल से बाहर निकाला जाए। गीदड़ ने कहा, आप भारी भरकम हैं, मैं अकेला तो आपको नहीं निकाल सकता। क्या मैं अपने साथियों को बुला लूँ? हाथी मरता हाथी मरता क्या न करता, कहने लगा, हाँ हाँ, जल्दी बुलाओ। गीदड़ ने अपने साथियों को आवाज़ दी और सैकड़ों गीदड़ आ जमा हुए और लगे हाथी का गोश्त काटने और मज़े ले लेकर खाने। हाथी ने बहुत सूंड हिलाई, चिंघाड़ा, मगर गीदड़ों ने वहीं खड़े हाथी का गोश्त चट कर लिया।